Hello guys, welcome to special education. नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Special Education. सो दोस्तों, आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। ये वाला पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट से आप लोगों को पता है डिस्क्रिप्टिव पार्ट में आप लोग को लेटर राइटिंग आएगा। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे लेटर के कंप्लीट फॉर्मेट के बारे में, लेटर आप लोग को कैसे लिखना है और कौन-कौन सी गलती है जो कि आप लोग को लेटर में नहीं करनी। लेटर राइटिंग में डूज एंड डोंट के बारे में बात करेंगे, कंप्लीट फॉर्मेट बताऊंगा, डेट कैसे लिखनी है, सब्जेक्ट कैसे लिखना है, सेंडर का एड्रेस कैसे लिखना है, रिसीवर का एड्रेस कैसे लिखना है, और जब लेटर को हम लोग एंड करते हैं तो क्या वर्ड्स लिखने चाहिए जिससे कि अच्छा इंपैक्ट पड़े एग्जामिनर पर। इसके अलावा जो लेटर की बॉडी होती है वो कैसे लिखनी है, सब कुछ मैं आप लोग को वन बाय वन करके डिटेल में बताऊंगा। बट उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो और दोस्तों अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया then please do subscribe the channel, also press the bell icon so you can get all the latest update from our channel. तो चलिए दोस्तों अब हम स्टार्ट करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। सो दोस्तों लेटर राइटिंग का कंप्लीट फॉर्मेट आप लोग के सामने है और लेटर राइटिंग के इस फॉर्मेट को डिस्कस करने से पहले एक छोटी सी इंफॉर्मेशन और देना चाहता हूँ। अगर आप लोग 30 plus written hand written letter writing download करना चाहते हो जो कि आपके Punjab Haryana high court clerk की पोस्ट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कंप्लीट फॉर्मेट में बिल्कुल अच्छे से एक्सप्लेन किए हुए, अगर उनकी प्रैक्टिस कर लोगे, 30 प्लस लेटर राइटिंग अच्छे से प्रैक्टिस करते हो तो एग्जामिनेशन में कोई भी लेटर राइटिंग आएगा वो आप लोग डेफिनेटली कर लोगे। और ये जो 30 लेटर मैं आप लोग को प्रोवाइड करा रहा हूँ इसमें मैंने हर टाइप का लेटर आपको कवर करवा दिया, तो मोस्ट प्रोबेबली बहुत ज़्यादा चांसेस तो ये है कि इससे बार आप लोग का लेटर नहीं आएगा, आएगा तो इनसे मिलता जुलता आ जाएगा क्योंकि हर टाइप का मैंने आप लोग को कवर करवा रखा है। तो चलिए, अ, अगर आप लोग डाउनलोड करना चाहते हो तो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जाकर आप लोग अच्छे से डाउनलोड कर सकते हो। अब बात करते हैं फॉर्मेट के बारे में। सो तो लेटर राइटिंग के फॉर्मेट में सबसे पहले हमें लिखना होता है सेंडर का एड्रेस, मतलब जो बंदा लेटर लिख रहा है उसका एड्रेस आएगा। और यहाँ पे ब्रैकेट में आपको लिखा है मैक्सिमम 3 लाइंस, जो सेंडर का एड्रेस होगा वो 3 लाइन से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। 2 लाइन में लिख सकते हो, डैट विल बी इनफ, 3 लाइन में भी लिख सकते हो, बट 3 से ज़्यादा का आप लोग का एड्रेस नहीं होना चाहिए। आगे मैं आपको एग्जांपल देकर भी कंप्लीट लेटर बताऊंगा, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक पूरा जरूर देखना, एग्जांपल से भी समझाऊंगा, एक बार तो मैं आपको पूरा पूरा फॉर्मेट बता रहा हूँ। एक चीज़ और याद रखनी है, ये जितना भी कंप्लीट प्रोसेस आएगा वो पूरा का पूरा लेफ्ट साइड में आएगा। आप स्कूल में क्या करते थे, लेफ्ट साइड से शुरुआत करते थे और राइट साइड में एंड करते थे। याद होगा यू आर फेथफुली वगैरह, ओबीडिएंटली, सिंसियरली जो भी लिखते थे राइट साइड में नीचे एंड में लिखते थे। बट ऐसा नहीं करना हमें, हमें सिर्फ कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए सिर्फ लेफ्ट साइड में सारा कुछ लेफ्ट साइड में लिखना है, ठीक है। अभी मैं आप लोग को आगे एग्जाम्पल बताऊंगा तो आप लोग को समझ आ जाएगा। तो सेंडर एड्रेस समझ आ गया, मैक्सिमम 3 लाइन्स का होना चाहिए, 3 से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। आपको इस तरीके से एडजस्ट करना है कि 3 लाइन में आपका एड्रेस होना चाहिए। आगे आती है डेट। डेट का फॉर्मेट बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। लाइक आज है, जब मैं ये वाली वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, आज 20 अगस्त 2022 है। तो आप लोग अगर 20 अगस्त 2022 ऐसे लिखते हो एग्ज़ाम में तो ये कंप्लीट गलत माना जाएगा। अगर 20 अगस्त 2022 ऐसे भी लिखते हो तो भी आप लोग का कंप्लीट गलत डेट का फॉर्मेट माना जाएगा। जो सही डेट का फॉर्मेट है वो यहाँ पे लिख रखा है मैंने ट्वेंटियथ अगस्त 2022, इस टाइप से आप लोग लिख सकते हो। ये डेट का फॉर्मेट है, डेट बहुत अच्छे से चेक होती है, तो इस फॉर्मेट को अच्छे से आप लोग ध्यान कर लेना। आगे आएगा दोस्तों रिसीवर का एड्रेस। रिसीवर का एड्रेस भी आप लोग का मैक्सिमम थ्री लाइंस का होना चाहिए, ठीक है। एंड इसके अलावा जो रिसीवर का एड्रेस होता है वो जो आपको टॉपिक आएगा, जो एग्जामिनेशन आपको LETTER WRITING देगा, उसमें रिसीवर का एड्रेस दिया होगा। अगर नहीं दिया होता तो आप लोग अपना लिख सकते हो, बट ध्यान से पढ़ लेना। अगर LETTER WRITING में रिसीवर का एड्रेस दिया हुआ है तो आपको वही एड्रेस लिखना है जो कि आपके क्वेश्चन पेपर में आएगा। आगे मूव करते हैं, आगे आपको सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट मैंने यहाँ पे लिखे शॉर्ट एंड स्वीट। इस शॉर्ट एंड स्वीट का मतलब है जो आपका सब्जेक्ट है वो बहुत छोटा होना चाहिए। ये नहीं कि आप पूरे दो लाइन का सब्जेक्ट लिखते हो या एक लाइन का सब्जेक्ट लिखते हो, आधी लाइन का सब्जेक्ट होना चाहिए। लाइक तीन से लेकर पाँच वर्ड्स का आप लोग का सब्जेक्ट आना चाहिए, या आप लोग मैक्सिमम चार से छः वर्ड्स का सब्जेक्ट लिख सकते हो। बिल्कुल शॉर्ट एंड स्वीट आप लोग को सब्जेक्ट लिखना है। इसके अलावा इसके बाद आएगा डियर सर एंड मैम। ये जो डियर सर एंड मैम है ये आप सब्जेक्ट से पहले भी लिख सकते हो, सब्जेक्ट के बाद भी लिख सकते हो, डजेंट मैटर, आपके नंबर नहीं कटेंगे। आ, कुछ प्रेफर करते हैं कि पहले लिखना चाहिए, कुछ प्रेफर करते हैं कि बाद में लिखना चाहिए, तो इसका ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता। बहुत लोग आप लोगों को बताएँगे कि सब्जेक्ट से पहले आएगा डियर सर एंड मैम, तो इसका पता नहीं लगता, ठीक है। तो ये आपकी चॉइस है। इसके बाद आपको आती है बॉडी ऑफ लेटर। उसके बाद आपको कंप्लीट लेटर के बारे में लिखना है, जो आपका टॉपिक है उस हिसाब से लिख देना। देन आपको लास्ट में लिखना है थैंकिंग यू। ये भी लेफ्ट साइड में ही आएगा पार्ट, सारा पार्ट आपका लेफ्ट साइड में आएगा। अगेन रिपीट करो, थैंकिंग यू नहीं लिखना, आपको सिर्फ थैंक यू लिखना है, थैंकिंग मत कर देना, ठीक है। इसके अलावा यूअर्स फेथफुली लिख सकते हो, यूअर्स सिंसियरली भी लिख सकते हो। अगर आप लोग ओबीडिएंटली लिखते हो तो ये गलत माना जाएगा, ओबीडिएंटली नहीं लिखना। यूअर्स फेथफुली भी सही है, यूअर्स सिंसियरली भी सही है, ओबीडिएंटली बिल्कुल नहीं लिखना। जो जो चीज़ मैं बता रहा हूँ नहीं करनी वो आप लोग कॉपी पे नोट कर लेना या ये वीडियो डाउनलोड करके रख लेना, इसको दो तीन बार सुनोगे तो आपको याद हो जाएगा। देन आपको लास्ट में अपना नाम लिखना है। सो ये था कंप्लीट फॉर्मेट। अब मैं आपको एक एग्जांपल दिखा देता हूँ। Like light, write a letter to the head of the department seeking paternity और maternity leave. तो सबसे पहले सेंटर का एड्रेस लिखना है। तो सेंटर का एड्रेस हमें कहीं भी क्वेश्चन पेपर में नहीं दिया हो तो अपने हिसाब से लिख देंगे। मैक्सिमम तीन लाइन में सेंटर का एड्रेस आ गया। देन आएगी डेट। डेट यहाँ पे जिस हिसाब से मैंने आपको बताई, इस ट्वेंटी सिक्स को आप ट्वेंटी सिक्स भी लिख सकते हो या फिर डायरेक्ट ट्वेंटी सिक्स भी लिख सकते हो। तो ये आ गया आपकी डेट। देन आएगा रिसीवर एड्रेस। तो रिसीवर एड्रेस यहाँ पे लिखा हुआ था, हेड ऑफ डिपार्टमेंट को लिखना है तो हेड ऑफ डिपार्टमेंट हम लोगों ने ऐड कर दिया। इसके अलावा हमें कंपनी नहीं पता कौन सी कंपनी का हेड ऑफ डिपार्टमेंट है, आगे हमने अपने हिसाब से कुछ भी जोड़ दिया, ठीक है। तो यही बात बोली थी मैंने, अगर आपके क्वेश्चन पेपर में जो LETTER WRITING आएगा उसमें दे रखा है रिसीवर का एड्रेस तो लिख लेना, नहीं तो मत लिखना।
देन सब्जेक्ट आपको लिखना है बिल्कुल शॉर्ट एंड स्वीट। यहाँ पे देख सकते हो तीन वर्ड्स में मैंने सब्जेक्ट लिखा हुआ है, बिल्कुल एक्सप्लेन कर दिया कि किससे रिलेटेड है आप लोग का letter, paternity leave application. Then ये आप लोग की लेटर की बॉडी आ गई, डियर सर और मैम लिख के पूरी बॉडी लिख देना। सो ये थी कंप्लीट डिटेल। कोई डाउट्स हो तो ज़रूर पूछ लेना। और अगर प्रैक्टिस करनी है तो थर्टी प्लस LetterWriting, हर टाइप का LetterWriting मैंने कवर करवाया है। मोस्ट प्रोबेबली इससे बाहर आप लोग का LetterWriting नहीं आएगा, आएगा तो उस टाइप से रिलेटेड आएगा, आप लोगों ने वो चीज़ पहले से पढ़ रखी होगी। तो इसको अच्छे से कर लेना, डाउनलोड कर लेना, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। सो धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। कोई डाउट्स हो तो आप लोग पूछ सकते हो।